नमस्कार, K News के फाइनल बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं कपिल मिश्रा और खबरों की शुरुआत करेंगे कानपुर से, जहां पर आईआईटी द्वारा टेककृति कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। इसका उद्देश्य बच्चों को टेक्निकल अवेयरनेस देना है। अब तक 22 राज्यों के 150 शहरों में बच्चों ने अपना रजिस्ट्रेशन कराया है। ये इवेंट दो चरणों में आयोजित किया जाएगा। पहले चरण में ऑनलाइन रिटन एग्जाम होगा। जो बच्चे पहले चरण में टॉप पार्टिसिपेंट्स होंगे उन्हें दूसरे चरण के लिए आईआईटी कानपुर इनवॉइस करेगा। दूसरे चरण में बच्चे अपने परिजनों के साथ आ सकेंगे, जिसमें कंपटीशन, इवेंट्स, एग्जीबिशंस होंगे जो कि मॉडर्न टेक्नोलॉजी से जुड़ा होगा। दूसरे बच्चों में जो बच्चे जीतेंगे उन्हें कानपुर आईआईटी आने का मौका मिलेगा। साथ ही साइंस के फील्ड में लीजेंड माने जाने वाले प्रोफेसर HC Verma से मिलने का मौका भी मिलेगा।
फेज़ 1 के विनर को ऑफलाइन IIT कानपुर आने का मौका मिलेगा, जिसमें टॉक्स होगा जो विद SC Verma sir के साथ इंटेक कर सकते हैं एंड एग्जीबिशन होंगे यहाँ पे अराउंड हमारे यहाँ पे 17 क्लब्स है। उसके बाद उनका एक कंपटीशन होगा, उस कंपटीशन के बेसिस पे विनर डिसाइड हो गए। विनर्स को अप टू 2 लाख के प्राइजेस मिलेंगे, जिसमें टेबलेट होगा, स्मार्ट वॉचेस एंड स्पीकर्स होंगे। एंड जो फेज सेकंड के चैम्पियंस होंगे उनको इसरो का फुल स्पॉन्सर गाइडेड टूर मिलेगा।
We are team Techkriti, myself Daksh, head media and publicity Techkriti. तो हर साल की तरह इस साल भी हम टेककृति ओपन स्कूल चैंपियनशिप ऑर्गेनाइज कराने जा रहे हैं, which is basically for school students from class 6 to class 12th। तो ये कंपटीशन ऑर्गेनाइज कराया जाएगा 30 दिसंबर को, जो एक ऑनलाइन रिटन एग्जाम होगा जिसको हर बच्चा अपने अपने घर से अटेम्प्ट कर सकता है। उसके बाद फेज़ 1 के जो टॉप पार्टिसिपेंट्स होंगे उनको we'll be inviting to IIT Kanpur, which will include the events, workshops and competitions based on the modern technology, which will give very important exposure to all the students at an initial stage. तो इसलिए ज़रूरी है हर बच्चे के लिए, क्योंकि एक ग्रास रूट लेवल पे जब वो चीज़ें सीख रहा है, जब वो चीज़ें समझ रहा है, उस समय उनके पास एक मौका है कि वो एक टेक्निकल एजुकेशन की अवेयरनेस उनको मिल सके बेसिकली।